नमस्कार, आप देख रहे हैं ishaan.live, मैं हूं आपके साथ ईशान। आइए देखते हैं आज की मुरादाबाद महानगर की प्रमुख खबरें। और आप सभी से एक निवेदन है कि पानी अमूल्य है, इसको व्यर्थ ना करें। Save water. महानगर में फिल्मी अंदाज में दबंगों की बमबाजी और सरेआम फायरिंग करने का एक वीडियो सामने आया है। घटना मुरादाबाद के कटघर थाना क्षेत्र में देहरी गांव मोहल्ले की है। यहां मामूली कहासुनी के बाद दबंगों ने पड़ोसी के घर पर सरेआम फायरिंग की और हथगोले फेंके। इस दुस्साहसिक वारदात से पीड़ित परिवार सदमे में है। वहीं कटघर पुलिस दो दिन तक इस मामले को दबाई रही। पुलिस दो दिन बाद तब हरकत में आई जब इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ। दो दिन में तीन बार पीड़ित परिवार को थाने से टरका चुकी पुलिस ने वीडियो वायरल होने के बाद पीड़ित परिवार को थाने बुलाकर एफ I R दर्ज की। मामले में तीन आरोपियों को अरेस्ट भी कर लिया गया है।
ये थाना कटघर क्षेत्र में ये गोविंद नगर अंडरपास है, वहाँ के आसपास का एक वीडियो जिसमें कुछ चार पांच लड़के हैं, वो फायरिंग करते हुए चेहरा बांध के दिखाई पड़ रहे हैं, जो हवा में किसी घर के सामने खड़े हुए फायरिंग कर रहे हैं। इस संबंध में जो घर की तरफ जिसका घर है वो उनकी ओर से एक तहरीर प्राप्त हुई है, जिसमें अभियोग पंजीकृत किया गया है और इसमें तीन जो अभियुक्त हैं, हिमांशु, आर्यन और मन्नू, इनकी मौके से अभी तत्काल गिरफ्तारी की गई है और इनके कब्जे से दो तमंचे और चार जो देसी टाइप के बनाए हुए जो बम हथगोले टाइप होते हैं वो बरामद हुए हैं और शेष अभियुक्त उनकी भी तलाश की जा रही है, जल्दी ही उनकी भी गिरफ्तारी की जाएगी।
पूर्व कैबिनेट मंत्री हाजी अकबर हुसैन के डॉक्टर बेटे नईम पर अब उसकी गर्लफ्रेंड ने अपने शारीरिक शोषण किए जाने के आरोप लगाए हैं। उसने कहा है कि उसका नईम के साथ ग्यारह साल से अफेयर चल रहा है। इस दौरान वह उसे दिल्ली, नैनीताल, अजमेर आदि जगहों पर लेकर गया और होटलों में उसके साथ रुका। निकाह करने का भरोसा दिलाकर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए। प्रेग्नेंट होने पर उसने दो बार अबॉर्शन भी कराया। वह हमेशा यही कहता रहा कि निकाह करके पत्नी बनाकर साथ में रखेगा। युवती ने मुरादाबाद के एस एस पी को एक प्रार्थना पत्र दिया है। इसमें डॉक्टर नईम और उसके परिजनों के खिलाफ एफ I R दर्ज कराने की मांग की गई है। एक और नवविवाहिता दहेज लोभियों का शिकार बन गई। बाईस वर्षीय नवविवाहिता ज्योति का शव छजलैट थाना क्षेत्र में गांव फरीदपुर भेंडी में उसके ससुराल में फंदे पर लटका मिला। चार महीने पहले ही उसकी शादी हुई थी। मायके वालों ने पति और बाकी ससुराल वालों पर बेटी को मारकर फंदे पर लटकाने का आरोप लगाया है। पुलिस ने मृतका ज्योति के पिता महिपाल की तहरीर पर ज्योति के पति सुखराज उर्फ सोनू, जेठ मोहन, देवर मोनू, ससुराल रामगोपाल और सास कमला देवी के खिलाफ दहेज हत्या समेत विभिन्न धाराओं में रिपोर्ट दर्ज की है। पुलिस ने पंचनामा भरकर शव का पोस्टमार्टम कराया। इसमें मौत की वजह हैंगिंग यानी फांसी लगाना बताई गई है। थाना कटघर क्षेत्र के प्रभात मार्केट के पास मौजूद पुल के नीचे एक व्यक्ति की ट्रेन से कटकर मौत हो गई। शव की शिनाख्त के लिए मौके पर पहुंची जी आर पी व आर पी एफ ने काफी प्रयास किया, लेकिन शव की शिनाख्त नहीं हो पाई। पुलिस द्वारा शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। मौके पर मौजूद लोगों ने शव देखने के बाद बताया कि मृतक किसी दूसरे इलाके का रहने वाला हो सकता है। मृतक की उम्र लगभग पैंतालीस से पचास वर्ष बताई जा रही है।
थाना मुगलपुरा क्षेत्र के जामा मस्जिद इलाके में एक तेरह वर्षीय मासूम बच्चा तमाम सरकारी चेतावनियों के बाद भी पानी से लबालब भरी रामगंगा नदी में नहाने उतरा और मौत की गोद सो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार मंगलवार शाम को तेरह वर्षीय बालक नदी में नहाने गया था और कुछ देर बाद नदी में डूब गया, जिसको तलाशने के लिए गोताखोरों ने देर रात तक काफी मशक्कत की, लेकिन कुछ पता नहीं चला। बुधवार शाम छह बजे समाचार लिखे जाने के दौरान बच्चे का शव मिलने की खबर आ रही थी। आज कारगिल विजय दिवस के उपलक्ष्य में तेईस U P battalion N C C Moradabad द्वारा Maharaja Agrasen inter college civil lines में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में सर्वप्रथम कर्नल शैलेंद्र शर्मा को एन सी सी कैडेटों द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके बाद कार्यक्रम में तेईस U P battalion N C C Moradabad के कमान अधिकारी कर्नल शैलेंद्र शर्मा ने रीत की कार्यवाही करते हुए शहीदों के चित्र के आगे चक्र चढ़ाकर अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। शहर क्षेत्र अंतर्गत हरतला में देव विहार कॉलोनी की दर्जनों महिलाओं द्वारा पीने की पानी की किल्लत को लेकर जिलाधिकारी शैलेंद्र कुमार सिंह को एक ज्ञापन सौंपा गया। उन्होंने ज्ञापन के माध्यम से अवगत कराया है कि काफी दिनों से हमारी कॉलोनी में समरसेबल की मोटर खराब पड़ी हुई है। घर से काफी दूर दराज जाकर पीने का एवं घरेलू उपयोग के लिए पानी लाना पड़ता है। इसके चलते स्कूली बच्चे तथा परिवार के अन्य सदस्य बेहद प्रभावित हैं। पेयजल की उपलब्धता कराए जाने के संबंध में आज एक राय होकर दर्जनों महिलाओं ने ज्ञापन के माध्यम से जिलाधिकारी से गुहार लगाई है।
इसलिए सर आई हूँ, मेरी समरसेबल यहाँ दस बारह दिन हो गए, पानी के लिए परेशानी बहुत ज़्यादा हो रही।
कहाँ रहते हैं आप?
हम हरतला फतेह बिहार में।
किस तरह की परेशानी आ रही है?
पानी की आ रही, समरसेबल ख़राब हो गई, नहीं नल है नहीं पानी है।
कितने दिन हो गए पानी पानी ना आते हुए?
आज आज दस ग्यारह दिन हो गए, अब सब में भाग रही, कोई सुनवाई नहीं हो रही हमारी सर।
मंगलवार को केंद्रीय लोक शिकायत एवं जांच संस्थान के नेशनल चेयरमैन गोपाल राय द्वारा भोजपुर के रहने वाले राहुल ठाकुर को प्रदेश महामंत्री के पद पर नियुक्त किया गया। भोजपुर क्षेत्र तथा आसपास के इलाकों के तमाम लोगों ने राहुल ठाकुर को प्रदेश महामंत्री के पद पर नियुक्त होने पर शुभकामनाएं दी एवं फूल मालाएं पहनाकर उनका स्वागत किया। रेलवे पुलिस ने एक सूचना पर अवध आसाम एक्सप्रेस में दिल्ली से स्लीपर कोच में बैठी एक बालिका को रेस्क्यू किया है। रेस्क्यू की गई बालिका ने अपना नाम अनीता, जिला भिलाई, दुर्ग, छत्तीसगढ़ बताया है। बालिका के संबंध में सिविल पुलिस छत्तीसगढ़ में एक एफ I R भी दर्ज है। बालिका के माता पिता को सूचना दे दी गई है। वे हवाई यातायात द्वारा मुरादाबाद के लिए रवाना हो गए हैं। बालिका को रेलवे सुरक्षा बल पोस्ट पर सी सी टी वी रूम में महिला कांस्टेबल की निगरानी में रखा गया है। मझोला थाना पुलिस ने बुधवार को पंद्रह साल की किशोरी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज की है। ट्यूशन पढ़ने के लिए घर से निकली किशोरी न कोचिंग पहुंची और न वापस घर लौटी। थाना प्रभारी विप्लव शर्मा ने बताया कि बुधवार को कक्षा नौ में पढ़ने वाली छात्रा के लापता होने का मामला सामने आया है। थाना प्रभारी ने बताया कि लापता छात्र के मामले में बुधवार को गुमशुदगी दर्ज कर ली गई है। उसके घर व कोचिंग सेंटर के आसपास के कैमरों की फुटेज खंगाली जा रही है। जल्द ही किशोरी को बरामद कर लिया जाएगा।